नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। तो कक्षा छः के विज्ञान के एनसीईआरटी के सेकंड चैप्टर को हम लेके आए हैं, सजीव जगत। और सजीव जगत के सेकंड पार्ट में हम आज देखेंगे पौधे के विभिन्न प्रकार और उनके समूह, ठीक है। तो देखिए, ऊंचाई और तने की प्रकृति के आधार पे पौधों को हम अलग-अलग भागों में बांटते हैं। जैसे ले लीजिए आम का पौधा है, तो आम का पौधा कैसा होता है? ऊंचा होता है, है ना, बहुत लंबा होता है और भूरा होता है, है ना। टहन उसके तने कैसे होते हैं? भूरे होते हैं और कठोर होता है, ठीक है। कठोर होने के कारण पेड़ का तना जो है मजबूती से खड़ा रहता है और पेड़ काफ़ी बड़ा होता है, इसका मोटा होता है और जो शाखाएं होती हैं वो ऊंचाई में होती हैं। तने तनों की शाखाएं कहाँ होती हैं? ऊपर की तरफ फैली रहती हैं। और पादप समूह का नाम है वृक्ष, ठीक है। फिर देखिए गुलाब, गुलाब कैसा होता है? मध्यम आकार का होता है और इसके भी तने कैसे होते हैं? भूरे होते हैं, कठोर होता है। कठोर होने के कारण ये क्या रहते हैं? खड़े रहते हैं। और तना कैसा होगा? पतला होता है, भूमि के निकट इसकी पत्तियां निकली रहती हैं और ये कैसे होते हैं? झाड़ीनुमा। फिर एक टमाटर, तो टमाटर कैसा होता है? हाइट में छोटा होता है, हरा होता है और टहनी कैसी होती है? कोमल और पतला होता है, भूमि के निकट होता है और पादप समूह का नाम क्या है? साग, ठीक है। उसके अलावा और भी हमारे आसपास जैसे मेहंदी का पेड़ है, तो मेहंदी का पेड़ कैसा होता है? मेहंदी का पेड़ भी छोटा होता है, है ना, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होता है और वो भी भूरे रंग का होता है। डाली कैसी होती है? कठोर होती है इसकी भी, है ना, पतला होता है, भूमि के निकट होता है, हाँ, है ना। और कैसा है? साग, झाड़ी है, है ना, कैसा है? झाड़ी होती है। तो मेहंदी का पेड़ क्या है? झाड़ी, झाड़ी नुमा होता है। ऐसे ही और भी बहुत सारे पौधे हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो देखिए आपको साग, झाड़ी और वृक्ष के बीच में क्या अंतर दिखाई दिए, ठीक है। तो जो साग या झाड़ी या वृक्ष के रूप में हम पौधों को कैसे बना सकते हैं, किस आधार पे इनको हम अलग-अलग समूहों में बांट सकते हैं, इसके बारे में देखेंगे। तो कुछ पौधे क्या होते हैं? बहुत ज़्यादा ऊंचे होते हैं और उनके तने भी क्या होते हैं? मोटे, कठोर, भूरे, काष्ठी, लकड़ी जैसे होते हैं। उनकी शाखाएं भूमि से दूर तने की ओर कुछ ऊंचाई पे निकलना आरंभ करती है, ठीक है। जैसे पेड़ है ये, तो पेड़ से ऊपर की तरफ इनकी शाखाएं क्या होती है? निकलती हैं, है ना।
जैसे हमने आम का वृक्ष देखा है, बरगद का देखा है, पीपल का देखा है, अशोक का देखा है, तो ये क्या होते हैं, बहुत ऊँचे पौधे होते हैं और बहुत ज़्यादा मजबूत होते हैं, हार्ड होते हैं, ठीक है। साल है, शीशम है, तो ये सारे पौधे, सारे वृक्ष क्या हैं, मजबूत हैं, काष्ठी होते हैं, ठीक है। तो ऐसे पौधों को हम क्या कहते हैं, वृक्ष कहते हैं। उदाहरण के लिए आम का पेड़ है, साल, शीशम, सागवान, पीपल, बरगद, ये सभी क्या हैं, वृक्ष हैं, वृक्ष हैं, ठीक है। वृक्षों के क्या हैं, ये सभी उदाहरण हैं। उसके बाद है कुछ पौधे के तने जो हैं वृक्षों की तरह ऊँचे नहीं होते हैं, प्राय इस प्रकार के पौधे अनेक भूरे रंग के काष्ठी लकड़ी जैसे तने होते हैं, ठीक है। तो कुछ पौधे जो हैं बहुत ज़्यादा ऊँचे नहीं होते हैं, लकड़ी जैसे ऐसे ही रहते हैं, काष्ठी होते हैं, लेकिन इतने ज़्यादा मजबूत नहीं होते, इतने ज़्यादा ऊँचे नहीं होते हैं, ठीक है। और इनकी पत्तियाँ जो है भूमि के निकट से ही निकलना, शाखाओं के रूप में निकलना शुरू कर देती हैं। इनके तने कठोर होते हैं, ठीक है। तने कैसे होंगे, कठोर होते हैं, यानी कि सीधा रखने में इसे सक्षम होते हैं, लेकिन वृक्ष के तने जितने मोटे नहीं होते हैं, ठीक है। कैसे होंगे, पतले होंगे। ऐसे पौधों को क्या कहते हैं हम, झाड़ी कहते हैं। जैसे गुलाब, गुलाब का पौधा सभी ने देखा है, जैसे गुलाब का पौधा है, मेहंदी का पौधा है, और क्या कहते हैं आपके फाइनेरिया है, या और भी बहुत सारे ऐसे गुड़हल है, तो ये सब क्या है आपके झाड़ी हैं, है ना। उसके बाद है कुछ पौधे के आकार, कुछ पौधे जो है आकार में छोटे होते हैं और उनके तने कोमल और हरे होते हैं, इन्हें क्या कहते हैं, साग कहते हैं, ठीक है। जैसे टमाटर है, है ना, तो टमाटर ये क्या है, साग हैं, यानी कि ये ज़मीन में ऐसे इनके तने जो हैं बहुत ज़्यादा ऊंचाई तक नहीं जाते हैं, ऐसे ज़मीन में गिरे हुए रहते हैं, इन्हें क्या कहते हैं, साग कहते हैं, ठीक है। उसके बाद कुछ पौधे के तने दुर्बल होते हैं, उनको ऊपर चढ़ने और बढ़ने के लिए सहारे की आवश्यकता होती है। तो कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा दुर्बल होते हैं और उनको ऊपर चढ़ने के लिए क्या क्या होता है, सहारे की आवश्यकता होती है। इन्हें कहते हैं आरोही लता या क्लाइम क्लाइंबर कहा जाता है। जैसे आपका मनी प्लांट है, है ना, मनी प्लांट है, तो ये पौधे इनको क्या चाहिए, इनको बढ़ने के लिए, इनको ऊपर उठने के लिए सहारे की ज़रूरत पड़ती है। जैसे अमृता है, मनी प्लांट है, ये सारे पौधे आपके क्या हैं, क्लाइंबर के एग्जाम्पल्स हैं। और लौकी है, तुरई है, ये सब क्या है, क्लाइंबर्स के एग्जाम्पल हैं। कुछ पौधे भूमि की सतह पर फैलकर बढ़ते हैं, उनको विसर्पी लता या क्रीपर्स कहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल कद्दू, है ना, कद्दू का पौधा, काशीफल कद्दू, तो कद्दू के पौधा जो है क्या है, क्रीपर है, जो नीचे रख के फैलता है।
तो ऐसी कौन सी अन्य विशेषताएँ हो जा सकती हैं, हो सकती हैं जिनके आधार पर पौधों के विभिन्न समूह बना सकते हैं? आइए एक और क्रियाकलाप करते हैं, ठीक है। तो देखते हैं, प्रकृति की सैर के समय आपके द्वारा एकत्रित किए गए विभिन्न पौधों की पत्तियों को देखो। अब जैसे यहाँ पे देखिए, ये गुड़हल का पौधा है, ये केले का पौधा पत्ती है और ये घास है, घास की पत्ती है। तो आप देखिए इन पत्तियों की आकृति और संरचना में कोई भिन्नता दिखाई देती है। अब जैसे ये पत्ती है गुड़हल की, तो इसकी पत्ती में देखिए ऐसे जालिका रूपी, ऐसे जालिका रूपी क्या है, इसके मध्य सिरा कैसे बटा हुआ है जालिका में, है ना। तो इसको जालिका रूपी सिरा विन्यास कहते हैं। इसका सिरा विन्यास कैसा है, जालिका के जैसे ऐसे फैला हुआ है, ठीक। तो आप पौधों की पत्तियों पर पतली रेखाएँ देख सकते हैं। इस पतली रेखाओं को क्या कहते हैं हम, सिराएँ कहते हैं, ठीक है। ये जो रेखाएँ हैं ये क्या हैं, सिराएँ हैं। और सिराओं द्वारा ये सब, ये सब क्या है, सिराएँ हैं। और सिराओं द्वारा दर्शाए गए पैटर्न को क्या कहते हैं, सिरा विन्यास। इस पूरे पैटर्न को हम क्या कह देते हैं, सिरा विन्यास, ठीक है। आप कुछ पत्तियों में मोटी मध्य सिरा के दोनों ओर सिराओं का एक जाल जैसा पैटर्न देख सकते हैं। इन पैटर्न को जालिका रूपी सिरा विन्यास कहते हैं। जैसे ये पत्ती है, फिर इसके ये मध्य सिरा हो गया और इसके बाद ये ऐसे जाल रूपी फैला रहता है। ये क्या हो गया आपका, जालिका रूपी सिरा विन्यास। उदाहरण के लिए गुड़हल की पत्तियां, ठीक है। इस सिरा विन्यास पैटर्न को प्रदर्शित करती है। आप देख सकते हैं कुछ पत्तियों की सिराएं समांतर चलती है। इस पैटर्न को हम क्या कहते हैं, समांतर शिला विन्यास, सिरा विन्यास। जैसे ये केले की पत्ती है तो ये केले की पत्ती में दोनों साइड सेम सेम चलता रहेगा, ठीक है। तो इनको हम क्या कहेंगे, समांतर सिरा विन्यास। केले और घास की पत्तियां जो हैं समांतर सिरा विन्यास को क्या करती हैं, प्रदर्शित करती हैं, ठीक है। इसके अलावा पत्तियों से हम पेड़ों को अलग-अलग, पौधों को अलग-अलग समूहों में बांट सकते हैं। उसके अलावा हम जड़ों से भी पौधों को अलग-अलग समूहों में बांट सकते हैं। तो देखिए अब पौधों की जड़ों के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। क्या सभी पौधों में जड़ें होती हैं? क्या ये जड़ें एक जैसी होती हैं? चलिए पता करते हैं। आप कहीं खुले मैदान में जाइए, ठीक है, जहाँ जंगली साग घास उग रहे हों। इस इस अभ्यास के लिए आप छोटे-छोटे साकों का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। खुरपी की सहायता से जड़ों को हानि पहुंचाए बिना कुछ विभिन्न प्रकार के साकों को सावधानी पूर्वक खोदकर बाहर निकालें और साकों को निकालने से पहले आप मिट्टी में मिट्टी में गीला करके उन्हें ढीला कर सकते हैं और जड़ों को फिर पानी से धोएंगे। तो हम देखते हैं आसपास घास बहुत जल्दी मिल जाती है, तो हम घास को देखते हैं। घास की जो जड़ें होती हैं एक ही सिरा विन्यास से ऐसे जालिका के रूप में क्या रहती हैं, निकली हुई रहती हैं, है ना, गुच्छे के जैसे।
अवलोकन के और कुछ आपके पौधे ऐसे होते हैं जिनकी जड़ें दोनों साइड से ऐसे निकलती हैं। एक ही मुख्य सिरा वो रहेगा, एक ही मुख्य पौधा रहेगा तना, और उससे अलग अलग विभिन्न प्रकार की जड़ें निकली हुई रहेंगी। तो इस अवल इस अवलोकन के पश्चात साग को दोबारा लगाकर सुनिश्चित करें कि साग साग लगातार जीवित रहे या वृद्धि करता है। ठीक है, आपके द्वारा एकत्रित किए गए पौधों की जड़ों में क्या समानताएँ हैं और क्या भिन्नताएँ हैं, तो देखते हैं। सरसों के पौधों को जड़, पौधों की जड़ों को ध्यानपूर्वक अवलोकन करें। ठीक है, ये सरसों है तो सरसों की जड़ें देखें, अगर देखेंगे तो ये मुख्य तना हो गया और मुख्य तने से ऐसे एक डंडी जैसा तना निकल, जड़ निकलती है और उसके चारों ओर दोनों ओर जड़ों का ऐसे आपने क्रम देखा होगा। ठीक है, तो इस पौधे की जड़ एक मुख्य जड़ होती है, ये मुख्य जड़ हो गई और इसमें छोटी छोटी पार्श्व जड़ें, ये छोटी छोटी पार्श्व जड़ें निकली हुई हैं, तो ये क्या हो गई, ऐसी जड़ों को हम क्या कहते हैं, मूसला जड़। ऐसी जड़ों को क्या कहते हैं, मूसला जड़। ठीक है, उसके बाद मूसला जड़ वाले एक अन्य पौधे का उदाहरण गुड़हल है। ठीक है, गुड़हल के पौधे को भी उखाड़ेंगे तो हम एक ये मुख्य पौधा हो गया, इससे एक मेन जड़ निकल गई और इसके दोनों ओर साइड से पार्श्व जड़ें निकली रहती हैं, इनको क्या कहते हैं, मूसला जड़ें कहते हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए एक घास का सामान्य पौधा है। इस पौधों की जड़ें की माप जो माप पतली पतली जड़ों के गुच्छों के रूप में दिखाई देता है। ठीक है, जो तने के आधार से निकलती है। ऐसी जड़ों को हम झखड़ा जड़ें या रेसा रेशेदार जड़ें कहते हैं। मान लीजिए ये कोई घास है, ये घास है, ठीक है, अब इसकी घास के तनों के पास से ही ऐसे जड़ें निकलती रह, जड़ें निकली रहती हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, झखड़ा जड़ें। क्या कहते हैं इनको, झखड़ा जड़ें या रेशेदार जड़ें। ठीक है, क्या आपके संग्रह में कोई अन्य घास भी सम्मिलित है? यदि हाँ तो इसकी जड़ें किस प्रकार की हैं? कमेंट, अगर आपके आसपास भी कोई घास है और उसकी जड़ों का अवलोकन अगर आपने किया है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ। क्या किसी पौधे की पत्ती में सिरा विन्यास के प्रकार और उसकी जड़ के प्रकार के बीच कोई संबंध होता है? हम कैसे पता लगा सकते हैं? आइए ढूंढते हैं। ठीक है, तो हम किसी नर्सरी में पांच नर्सरी में जाकर पांच पौधों को एकत्र कर लेते हैं और उन्हें अपने विद्यालय के उद्यान में लगाते हैं। ऐसे पौधे जैसे लेमन घास हो गया, जैसे ज्वाराकुश कहते हैं, गेंद, सदाबहार, पेरीविंकल और अन्य पुष्पी पौधे हो सकते हैं। उन्हें लगाने से पहले उनकी जड़ों और पत्तियों के सिरा विन्यास का अवलोकन करें। अपने अवलोकन को इसमें देखते हैं। लेमन घास, ठीक है, तो लेमन घास की जो पत्तियां होती हैं कैसी होती हैं, समांतर होती हैं, ये इस टाइप से, ठीक है, इसमें एक ही सिरा विन्यास ऐसे एक मध्य सिरा होगा और एक उसके किनारे किनारे ऐसे लगातार से समांतर पत्तियों में सिरा विन्यास होगा, ठीक है। और इसकी जड़ें कैसी होंगी? झकड़ा जड़ें, यानी कि तनों से ऐसे निकली रहेंगी, ठीक। इसके अलावा और भी घास अगर आपके आसपास हैं तो उनको आप उखाड़िए और अवलोकन करिए, ठीक है। क्या आप इन पौधों की पत्तियों के सिरा विन्यास और जड़ों के प्रकार के मध्य कोई संबंध दिखाई देता है? जैसे सदाबहार के पौधे में मुसला जड़ें और पत्तियां जालिका रूपी होती है। आपने देखा होगा ये सदाबहार का पौधा है, सदाबहार, ठीक है। और इसमें जालिका रूपी सिरा विन्यास होता है। कैसा होता है? जालिका रूपी। और जड़ें कैसी होंगी आपकी? जड़ें कैसी होंगी? मुसला जड़ें, यानी कि एक मेन जड़ हो गई और इसके किनारे किनारे क्या होंगे आपके? ऐसे पार्श्व जड़ें निकली होंगी, इनको क्या कहते हैं हम? मुसला जड़ें, ठीक है। और ये क्या हो गई? झकड़ा जड़ें। अब देखिए लेमन घास के पौधे को झकड़ा जड़ें और पत्तियों में समांतर सिरा विन्यास होता है। क्या अन्य पौधे जिनमें समांतर सिरा विन्यास होता है और उनमें भी झकड़ा जड़ें होती हैं? सामान्यतः जिन पौधों में जालिका रूपी सिरा विन्यास होता है उनमें मुसला जड़ें होती हैं, बिल्कुल सही है। जबकि जिनमें समांतर सिरा विन्यास होता है उसमें झकड़ा जड़ें होती हैं। तो पत्तियों में भी देखिए जिनमें समांतर सिरा विन्यास होगा, जिसमें जैसे घास होंगी और जिसके तने से ऐसे जड़ें निकली रहेंगी उसमें झकड़ा जड़ें होंगी और इसकी पत्तियां भी कैसी हैं? समांतर सिरा वाली। और जिसमें <clears throat> जिसमें जालिका रूपी सिरा विन्यास होगा उसमें क्या होगी? मुसला जड़ें, यानी कि एक जड़ होगी और उससे पार्श्व अनेक जड़ें निकली रहेंगी। जैसे गुड़हल हो गया आपका, ठीक है, और सदाबहार हो गया, और भी बहुत सारे ऐसे पौधे हैं। क्या किसी पौधे की बीज जड़ के प्रकार और पत्ती के सिरा में परस्पर संबंध है? क्या सभी बीज एक जैसे होते हैं? ठीक है, तो सभी चने, आइए तुलना करते हैं। चने और मक्के के कुछ बीजों को दो या तीन दिन के लिए क्या करते हैं? भिगो देते हैं। अब चने के बीज का आवरण हटाकर बीजों की संरचना को देखें तो ये चना है, ये बीज से ऐसे डिवाइड होता है। तो चने और मक्के के बीजों की अगर संरचना का अवलोकन करें तो ये मक्के के बीज है। अब दोनों की संरचना क्या है? भिन्न है, है ना। अब चने में क्या होता है देखिए, चने के बीज दो पार्ट्स में डिवाइड होते हैं, यानी कि चने के बीज अपने बीज आवरण के अंदर दो भागों में विभक्त होते हैं। देखिए दो भागों में विभक्त होते हैं। प्रत्येक भाग में को बीज पत्र यानी कि कॉटिलिडन कहते हैं, इसको कॉटिलिडन कहते हैं, इसको कॉटिलिडन कहते हैं। जिन पौधों के बीज में दो बीज पत्र होते हैं उन्हें द्विबीजपत्री कहते हैं, यानी कि चने का पौधा कैसा होगा? द्विबीजपत्री, जैसे डाइकोटिलेडन्स या डाइकॉट कहते हैं। और मक्के के बीच में एक पतला बीज पत्र होता है, ये देखिए, और ऐसे बीज वाले पौधे एक बज, एक बीजपत्री यानी कि मोनोकोटिलेडन्स या मोनोकॉट कहा जाता है। ऐसे बीज वाले पौधों को एक पत्र बीजी या मोनोकोटिलेडन्स या मोनोकॉट कहा जाता है, ठीक है। आप पौधे की पत्ती के सिरा विन्यास, जड़ों के प्रकार और बीजों के बीज पत्रों की संख्या में परस्पर क्या संबंध देखते हैं? देखिए, द्विबीजपत्री पौधों के, पौधों में जालिका रूपी सिरा विन्यास होगा, ठीक है। जो द्विबीजपत्री पौधे होंगे इसमें सिरा विन्यास कैसा होगा? पत्तियों का जालिका रूपी, ठीक है। और जो मोनोकॉट होंगे उसमें सिरा विन्यास कैसा होगा? समांतर। एक बीजपत्री पौधों में सिरा विन्यास कैसा होगा? समांतर। और इसमें झकड़ा जड़ तंत्र होगा। आपने पौधों के समूह बनाने के लिए उपयोग की जाने वाली कुछ विशेषताओं के बारे विषय में पढ़ा है। आइए अब जंतुओं के समूह बनाने के विषय में समझते हैं। जंतुओं के समूह कैसे बनाए जाते हैं तो देखते हैं। जैसे पौधों के हमने अलग-अलग समूहों को देखा, वैसे ही जंतुओं के भी अलग-अलग समूह होते हैं। पौधों की भांति जंतु भी एक दूसरे से बहुत भिन्न होते हैं। क्या कभी-कभी आपने सोचा है कि हम इतने विविध प्रकार के जंतुओं के समूह कैसे बना सकते हैं? तो आप ऐसी कौन सी विशेषताओं के बारे में सोच सकते हैं जिनका उपयोग इनका समूह बनाने के लिए किया जा सकता है? ठीक है, तो क्रियाकलाप करके देखते हैं और विस्तार से चर्चा करते हैं। ठीक, तो देखिए देखिए कुछ जंतुओं के इसमें एक क्रियाकलाप है, इसमें कुछ जंतुओं के क्या हैं, चित्र अंकित किए गए हैं, ठीक। और आपने संभवतः इन सारे जंतुओं को देखा होगा, गाय को देखा है, पक्षियों को देखा है, चींटी, केचुआ, ठीक है, गोजर, कछुआ, मेढक, इन तितली, इन सभी चीज़ों को, खरगोश को, इन सभी चीज़ों को हमने देखा है, सांप को, पेड़ को, पक्षियों को, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को हमने अपने आसपास देखा है, रोजाना देखते हैं। तो देखिए जंतु जो हैं किस प्रकार जो है एक स्थान से दूसरे स्थान पे गति करते हैं। सभी जंतु गति करते हैं, सभी को पता है, सभी जंतु एक दिस, एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाते हैं। तो इसमें अनेक जंतुओं के चित्र दिखाए गए हैं, इनके बारे में जानते हैं, ठीक है। अब देखिए चींटी, तो जंतु का नाम क्या है? चींटी। और ये किस प्रकार से गति करती है? तो चींटी जो है रेंगती है, है ना। और शरीर के लिए प्रयुक्त जो अंग है वो क्या है? टांगे। बकरी, बकरी चलती है, कूदती है और ये भी क्या करती है? टांगों का प्रयोग करती है। कबूतर क्या करता है? कबूतर उड़ता है, है ना। कबूतर क्या करता है? उड़ता है। और ये भी किसका प्रयोग कर, ये किसका प्रयोग करते हैं उड़ने के लिए? पंख का। मक्खी चलती है और उड़ती है, इसमें पैर और पंख दोनों चीजें होती हैं। मछली, तो मछली जो है क्या करती है? तैरती है, और इसमें तैरने के लिए विंग्स होते हैं, फिन्स होते हैं, जिन्हें आप क्या कहते हैं, पंख कहते हैं, ठीक है। उसके अलावा सांप है, देखिए सांप है, सांप हमने चित्र में देखा था, देख लीजिए एक बार, ये सांप है। तो सांप क्या करता है, सांप जो है वो रेंगता है, ठीक है। सांप क्या करता है, रेंगता है। उसके अलावा कछुआ है, तो कछुआ जो है चलता है और क्या करता है, किसकी सहायता से, पैरों की सहायता से चलता है, ठीक है। अब देखिए विभिन्न जंतुओं में अलग-अलग प्रकार की गति होती है। जंतु उड़ सकते हैं, दौड़ सकते हैं, रेंग सकते हैं, चल सकते हैं, कूद या फांद सकते हैं। ये जंतु एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए शरीर के विभिन्न अंगों का उपयोग करते हैं। इनके पास पंख, पैर और दूसरे अंग होते हैं जो इन्हें चलने में क्या करते हैं, सहायता करते हैं, ठीक है। तो देखते हैं हम जंतुओं को उनकी गति के आधार पर समूहों में कैसे बांट सकते हैं। इसके अतिरिक्त अनेक जंतु आकृति, आकार, संरचना, रंग एवं अन्य विशेषताओं में एक दूसरे से भिन्न होते हैं। तो सभी जंतु क्या होते हैं, देखिए रंग, रूप, आकार, संरचना, हर चीज से, हर चीज में एक दूसरे से भिन्न है। जैसे आपका जैसे पक्षी हैं तो पक्षी उड़ते हैं और पक्षियों में पैर होते हैं, पक्षी उड़ते हैं, उनमें उड़ने के लिए पंख होते हैं। और जैसे जंतु हैं, जंतु अपने पैरों से चलते हैं और उसमें पंख नहीं होते हैं। तो ये और ये इनकी क्या है विशेषताएं हो गई कि हम इनको बाहरी आकृति से कैसे पहचानें कि एक दूसरे से भिन्न है। अब देखिए वैज्ञानिक से परिचय। जानकी अम्माल उन्नीस सौ सतानवे से उन्नीस सौ चौरासी एक भारतीय वनस्पति शास्त्र थी जो पर्यावरण संबंधी कार्यों के प्रति समर्पित थी। उन्होंने भारत में के पौधे में की समृद्ध जैव विविधता का प्रलेखन और संरक्षण करने में सहायता की है। उन्होंने साइलेंट वैली बचाओ आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण प्रमुख के रूप में उन्होंने भारत में पौधों की विविधता का प्रलेखीकरण करने के लिए कार्यक्रमों की शुरुआत की। अब साइलेंट वैली बचाओ आंदोलन की कहानी क्या है, तो देखिए यह केरल के पाल पालक्काड जनपद में एक जंगली वनस्पति की कहानी है। यह अछूते सुंदर आर्द्र सदाबहार जंगल और उसकी समृद्ध जैव विविधता को संरक्षित करने के विषय में है, ठीक है। तो जंगल की एक वास्तविक कहानी है साइलेंट वैली बचाओ। और यहाँ पे हमेशा आज सदाबहार वनों के ये जंगल प्रेजेंट हैं और इनकी, इनके इनको बचाने के लिए जो कार्यक्रम किया गया उन्हें साइलेंट वैली बचाओ के नाम आंदोलन के नाम से प्रसिद्ध हो गया। प्रसिद्ध साइलेंट वैली को उन आम जनों द्वारा चलाए गए अद्वितीय आंदोलन द्वारा बचाया गया जो जंगल के आसपास भी नहीं रहते थे। ठीक है, साइलेंट वैली को उन लोगों ने बचाया जो जंगल के आसपास नहीं रहते थे, काफी दूरी पे रहते थे। और यह संघर्ष कुंतीपुरा नदी के समीप एक जल विद्युत बांध के प्रस्ताव के विरुद्ध दस वर्षों तक जारी रहा। उस ठीक है, तो यहाँ पे एक जल विद्युत बांध बनाने का प्रस्ताव जो था पारित था और लोगों ने क्या करा, इसके विरुद्ध जो है दस वर्षों तक आंदोलन किया। उस समय लोगों ने व्यापक जागरूकता कार्यक्रम, संपादक को पत्र, समाचार पत्रों में लेख, सेमिनार और अंत में न्यायालय में याचिका और अपील सहित सभी संभव उपलब्ध साधनों का उपयोग किया। इस प्रकार यह आंदोलन साइलेंट वैली को बचाने में सफल रहा। ठीक है, अब देखिए विभिन्न परिवेश में पौधे और जंतु। तो संभवतः आपने प्रकृति की सैर के दौरान अवलोकन किया होगा कि विभिन्न जीव जंतु भिन्न भिन्न परिवेशों में रहते हैं और 2.5 तालिका में जंतुओं की गति को हमने अभी अंकित किया। तो क्या जंतु की गति उनके परिवेश पर निर्भर करती है? उदाहरण के लिए हम मछली और बकरी को लेते हैं। मछली जल में रहती है और जल में गति करती है और इसका शरीर कैसा होता है? धारा रेखित होता है, है ना, स्ट्रीम लाइन लाइंस कहते हैं जिसे। और इसके इनके शरीर पर फिन्स यानी कि पंख प्रेजेंट होते हैं, जबकि बकरी की टांगें होती हैं और ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर चलने के लिए क्या करती है, अपनी टांगों का प्रयोग करती है। और ये जंतुओं के आकार और आकृति दोनों के क्या है, एक दूसरे से भिन्न है, है ना, दोनों से एक दूसरे से क्या है, भिन्न है। तो देखिए विभिन्न परिवेशों में परिवेशों में पाए जाने वाले जंतु और पौधे। तो देखिए मरुस्थल में ऊंट रहता है, ठीक है, पर्वतीय क्षेत्र में देवदार के वृक्ष, महासागर में मछली और जंगल में शेर। ठीक है, तो देखिए विभिन्न क्षेत्रों में पाए जाने वाले जंतुओं और उनके पौधों के संबंध में आपने क्या अवलोकन किया है, अपने अवलोकन पर सहपाठियों के साथ क्या करें, चर्चा करें। 2.6 में आप देख सकते हैं कि एक प्रकार के क्षेत्र में पाए जाने वाले पौधे एवं अन्य जंतु अन्य प्रकार के क्षेत्रों में पाए जाने वाले पौधे और जंतुओं से क्या है, भिन्न है। अब देखिए कक्षा में चर्चा के दौरान एलेक्स को याद आया कि राजस्थान के मरुस्थलों में मोटे और मांसल तने वाले नागफनी के पौधों को देखा जा सकता है।
अब जो है नागफनी का पौधा कैसा होता है? मोटा होता है और मांसल होता है। इसकी जो पत्तियाँ होती हैं वो किसमें परिवर्तित हो जाती हैं? कांटों में। किसमें परिवर्तित हो जाती हैं? कांटों के रूप में, है ना। और तना कैसा हो जाता है? मांसल और मोटा हो जाता है। तो ये कांटों का काम, ये पत्तियाँ कांटों में क्यों परिवर्तित हो जाती हैं और तना मोटा और मांसल क्यों होता है? तो पानी, क्योंकि राजस्थान में रेगिस्तान में पानी बहुत, पानी की मात्रा बहुत कम होती है, तो पानी के ह्रास को रोकने के लिए, पानी के, पानी का जो इवेपोरेशन है, उत्सर्जन है, वो बहुत ज़्यादा कम हो, इसके, इसमें तने क्या हो जाते हैं, इसके लिए तने मोटे और मांसल हो जाते हैं और पत्तियाँ जो हैं वो काट, कांटे में क्या हो जाती है, परिवर्तित हो जाती हैं। ठीक है, फिर देखिए माया बताती है कि हिमाचल प्रदेश में हिमालयी देवदार के वृक्षों को देखा जा सकता है। साथ ही उसने बताया कि ये वृक्ष शंक्वाकार होते हैं और इनकी शाखाएँ कैसी होती हैं, लचीली होती हैं। तो देखिए ये देवदार के वृक्ष हैं और ये हिमाचल में और पहाड़ी क्षेत्रों में, मोस्टली सभी पहाड़ी क्षेत्रों में देवदार के वृक्ष पाए जाते हैं। इनकी शाखाएँ कैसी होती है, लचीली होती है और पेड़ कैसा होता है, शंकु के आकार का। ठीक है, तो इसमें ये जो है पहाड़ों में भी क्या होता है, पानी की कमी होती है, जिससे पत्तियाँ क्या हो जाती हैं, थोड़ी सी कांटे के रूप में परिवर्तित हो जाती हैं, स्पाइन लाइक, सुई के जैसी। और, और शंक्वाकार इसलिए होती हैं कि जब बर्फ वगैरह पड़ती हैं तो बर्फ इनकी पत्तियों पे ज़्यादा देर तक ठहर ना सके, वो सीधे नीचे गिर जाए। तो यहाँ पे इन, यहाँ पे ये क्या हो जाती हैं, इन वृक्षों, वृक्ष कैसे हो जाते हैं, शंक्वाकार हो जाते हैं और लचीले तथा नीचे की तरफ क्या होते हैं, झुके हुए। अब यहाँ यह दे, ध्यान देना आवश्यक है कि अलग क्षेत्रों में अलग-अलग पाए जाने वाले दोनों पौधे एक दूसरे से कैसे हैं, भिन्न हैं। ठीक है, तो एक क्षेत्र की विविधता अन्य क्षेत्र की जैव विविधता, विविधता से अलग क्यों होती है, इसका हम पता लगाते हैं। देखिए अभी बताया था मरुस्थल क्षेत्रों में जल बहुत कम उपलब्ध रहता है, शुष्क मरुस्थल दिन में अत्यधिक गर्म हो जाता है और रात्रि में अत्यधिक ठंडा हो जाता है। इसलिए आपको इन क्षेत्रों में पौधे और जंतु दोनों मिलेंगे जो दिन के समय अत्यधिक गर्मी और रात के समय अत्यधिक ठंड वाली परिस्थितियों में रह सकते हैं। मरुस्थल में जब पाए जाने वाले पौधे के तने कैसे होते हैं, मांसल, अभी देखिए अभी बताया था, जो जल संग्रहित कर सकते हैं और उस स्थानों में गर्म परिस्थितियों को कन, सहन करने में क्या होते हैं, पौधे क्या करते हैं, सहायता करते हैं। ठीक है, अब बहुत ठंडे पर्वतीय क्षेत्रों में हिमपात होता है, अभी बताया था कि वहाँ बर्फ वगैरह पड़ती है। ऐसी परिस्थितियों में जीवित रहने के लिए कुछ वृक्षों की बनावट ऐसी होती है कि उन पर बर्फ टिकती नहीं है। ठीक है, ऐसे शंक्वाकार अगर वृक्ष होगा तो बर्फ पड़ेगी और यहाँ से ऐसे टिकेगी नहीं, सीधे नीचे की तरफ आके गिर जाएगी। ठीक है, तो उन पर बर्फ़ टिकती नहीं है, बल्कि आसानी से फिसल जाती है, अभी बताया। और देवदार के वृक्ष शंक्वाकार आकृति और नीचे की झुकी हुई शाखाएँ उन्हें आसानी से ऐसा करने में सक्षम बनाती है। आप अब समझ गए होंगे कि विभिन्न जैव विविधता भिन्न परिस्थितियों के कारण एक दूसरे से बहुत अलग हो जाती है। अब जैव विविधताएँ मतलब अलग अलग स्थान पे जैसी परिस्थितियाँ होंगी, परिस्थितियों के हिसाब से पौधे और जंतु दोनों ही क्या हो जाएँगे अलग अलग हो जाएँगे। अब देखिए, राजस्थान के गर्म मरुस्थल में ऊँट और लद्दाख के ठंडे मरुस्थल में ऊँट को देखिए। ये मरुस्थल, गर्म मरुस्थल का ऊँट है और ये ठंडे मरुस्थल का ऊँट है। अब देखिए, राजस्थान में जो ऊँट होते हैं वो कैसे होते हैं, उनके पैर गद्देदार होते हैं और उनकी कुबड़ में बहुत सारा फैट यानी कि वसा जमा होता है। और ये क्या करते हैं, पानी की जब कमी होती है तो उसी से पानी और खाने की कमी की पूर्ति करते हैं। देखिए, गर्म मरुस्थल में ऊँटों के पैर लंबे होते हैं, ठीक है, लंबे हो गए, और जिसमें चौड़े खुर होते हैं। ये खुर कैसे होंगे, चौड़े यानी कि गद्देदार खुर होते हैं। एलेक्स ने साझा किया कि उसकी दादी ने बताया था ऊँट के लंबे पैर और चौड़े खुर रेतीले मरुस्थल की रेत में बिना धसे चलने में सहायता करते हैं। अब गद्देदार पैर क्या करेंगे, उसे रेत में धंसने नहीं देंगे और इजीली वो चल देगा। दूसरी ओर ठंडे मरुस्थल के ऊँट की ऊंचाई और पैर गर्म मरुस्थल के ऊँटों की तुलना में कैसे होंगे, छोटे होंगे। ये छोटे पैर उन्हें ठंडे पहाड़ी मरुस्थलों पर आसानी से चलने में सक्षम बनाते हैं। अब देखिए, मरुस्थलीय परिस्थितियों में भोजन जो है सहजता से उपलब्ध नहीं होता है, तो ऊँट अपने कुबड़ में भोजन संचित कर लेता है। ये ऊँट का कुबड़ है, अभी बताया था, यह इसमें भोजन क्या कर लेता है, संचित कर लेता है। गर्म मरुस्थलों में ऊँट में एक कुबड़ होता है और जो भोजन की कमी के दौरान उन्हें जीवित रखने में सहायक होता है। और ठंडे ऊँटों, ठंडे मरुस्थल के ऊँटों में दो कुबड़ होते हैं, देखिए, ठीक है। और ये दो कुबड़ सर्दियों के अंत के दिनों में छोटे हो जाते हैं, क्योंकि ठंडे मरुस्थल से अधिक ठंडे मरुस्थल में भी अधिक भोजन उपलब्ध नहीं होता है। उस समय उन्हें अपने कुबड़ में संचित भोजन का उपयोग करना पड़ता है। उनके सिर से लेकर गर्दन के निचले भाग तक भाग तक लंबे बाल होते हैं, जो लद्दाख के बर्फीले मौसम में उन्हें जीवित रखने में क्या करते हैं, मदद करते हैं, सहायता करते हैं। अब ऊँटों में जीवित रहने के लिए और कौन सी ऐसी विशेषताएँ हो सकती हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए।
कक्षा के अन्य विद्यार्थियों ने अपने अवलोकन को साझा करना आरंभ किया। राजस्थान में रहने वाली काशी ने कहा कि ऊँट कम मात्रा में मूत्र विसर्जन करते हैं, उनका गोबर बहुत सूखा होता है, उन्हें पसीना भी नहीं आता है। क्योंकि ऊँट अपने शरीर में बहुत सारा पानी त्याग नहीं करते हैं, इसलिए बिना जल पिए वे कई दिनों तक रह सकते हैं। माया ने नीलगिरी के सोला वन में देखे खूबसूरत लाल फूलों वाले बुरास बुरास यानी कि रोडोडेंड्रॉन के विषय में बताया। उसने बताया कि बुरास की ऊंचाई कम होती है और उनके पत्ते छोटे होते हैं ताकि वो पहाड़ की चोटियों पे तेज हवाओं में क्या रह सके, जीवित रह सके। सिक्किम में रहने वाली पेमा ने बताया कि उसने पास के पहाड़ों में बुरास के लंबे पौधे देखे हैं, ठीक है। तो बुरास के छोटे और सिक्किम में छोटे पौधे और अस, और सॉरी नीलगिरी में छोटे पौधे और सिक्किम में बड़े बुरास के पौधे होते हैं लंबे। भिन्न क्षेत्रों में पाए जाने वाले बुरास के पौधे भी उन क्षेत्रों में जीवित रहने के लिए विभिन्न विशेषताओं को क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। सागर अपने सहपाठियों को बताता है कि एक विशेष समारोह में अपने माता पिता के साथ अंडमान निकोबार द्वीप समूह गया था। वहाँ उसने महासागर में विशाल वेल और रंगीन मछलियों को देखा। उसके पिता ने उसे समझाया कि मछलियों का शरीर कैसा होता है, धारा रेखित होता है और जो चल में चलने के लिए क्या होता है, उन्हें हेल्प करता है। तो हमने सीखा कि किसी विशेष क्षेत्र में पाए जाने वाले पौधे और जंतु अपनी विशिष्ट विशेष जंतुओं की अपनी विशिष्ट विशेषताएँ होती हैं जो उन्हें वहाँ जीवित रहने के लिए सक्षम बनाती हैं। ठीक है, तो हमने पूरे पाठ में ये सीखा कि अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग जंतु और पौधे पाए जाते हैं और वो पौधे उस उस विशेष परिस्थितियों में अपना अपना जीवन वहन करने में, अपने जीवित रहने के लिए क्या करते हैं, विशेष अपनी विशेष विशेषताओं के लिए विशिष्ट होते हैं और जो वहाँ विशेष परिस्थितियों में भी उन्हें जिंदा रखते हैं। तो ये विशिष्ट विशेषताएँ जो पौधे और जंतुओं को किसी विशेष क्षेत्र में जीवित रहने में सक्षम बनाती है, उसे हमने क्या कह दिया, अनुकूलन। ठीक है, किसी भी जंतु और पौधे की विशेष परिस्थितियों में जीवित रहने की जो विशेषताएँ होती हैं वो उस जंतु का या उस पौधे का अनुकूलन कहलाता है। ठीक है, तो उस जगह उस पौधे का उस जंतु का क्या कहेंगे उसको हम, अनुकूलन। अनुकूलन। देवदार का पेड़ का आकार बुरास की ऊंचाई से ऐसे अनुकूल है जो पर्वतीय क्षेत्र में जीवित रहने में क्या करते हैं, उन्हें सक्षम बनाते हैं। तो वह स्थान जहाँ पौधे और जंतु रहते हैं वो उनका आवास कहलाता है। और आवास हमें क्या-क्या प्रदान करता है? आवास हमें खाना, ठीक है, गर्म और ठंडे से बचाव, भोजन, जल, वायु, आश्रय, ठीक है? तो ये सब हमें कौन प्रदान करता है? आवास। तो उदाहरण के लिए समुद्री कछुओं का आवास समुद्र, महासागर है, ऊँट का आवास गर्म या ठंडा मरुस्थल है, बुरास का आवास पर्वतीय क्षेत्र है, पौधे और जंतुओं का आवास उन्हें जीवित रहने के लिए भोजन, जल, वायु, आश्रय और अन्य आवश्यकताएँ प्रदान करता है। तो कई प्रकार के पौधे और जंतु एक ही आवास में क्या कर सकते हैं, रह सकते हैं। आवास किसी क्षेत्र की जैव विविधता को निर्मित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ठीक है, अब देखिए वैज्ञानिक परिचय। तो सालिम अली ने पक्षियों की विविधता का अवलोकन करने के लिए पूरे भारत की यात्रा की। उन्होंने सभी पक्षियों की एक सूची तैयार की और उन्हें यात्रा मार्गों और आवासों को भी प्रलेखित किया। उन्होंने पक्षियों की अत्यधिक विविधता वाले क्षेत्र को अंकित किया, उन क्षेत्रों के संरक्षण के उपाय किए। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर राजस्थान और रंगनाथिनी पक्षी अभ्यारण्य मंडवा मंड्या कर्नाटक ऐसे संरक्षित क्षेत्रों के उदाहरण हैं। उन्होंने भारतीय उपमहाद्वीप में पक्षियों पर दस खंड की एक ऐतिहासिक पुस्तक श्रृंखला लिखी है। उन्हें भारत का पक्षी पुरुष, वर्ल्ड मैन ऑफ इंडिया के रूप में जाना जाता है। किसको? सलीम अली को। और इसलिए उन्हें 1976 में पद्म विभूषण से भी क्या किया गया? सम्मानित किया गया। अब देखिए आप किन किन विभिन्न विधियों से पौधे और जंतुओं के आवास के आधार पर उनके समूह बना सकते हैं। तो एक विधि तो यह है कि जो थल में रहते हैं, जो जल में रहते हैं और जो वायु में रहते हैं, है ना, तो उनके आधार पे एक समूह बनाया जा सकता है। जैसे थल में रहने वाले पौधे और जंतुओं के आवास को थली आवास कहते हैं। जैसे वन वन हो गए, घास के मैदान हो गए, मरुस्थल हो गए, पर्वतीय क्षेत्र थली आवास के क्या हैं, कुछ उदाहरण हैं। अब जो जल में रहने वाले पौधे और जंतु होंगे उनके आवास को हमने क्या कह दिया, जली जन जलीय आवास कह दिया। जैसे तालाब, नदी, झरना, झील, महासागर, ये सारे क्या हैं, इनके जलीय आवास के उदाहरण हैं। उसके बाद देखिए कुछ जंतु जल और थल दोनों में रह सकते हैं, उन्हें हमने क्या कह दिया, उभयचर कह दिया। यदि किसी पौधे या जंतु का आवास क्षतिग्रस्त हो जाए तो क्या होगा? यदि बकरी के खाने के लिए घास न मिले तो क्या होगा? मछली बिना जल के जीवित, क्या मछली बिना जल के जीवित रह सकती है? तो अपने माता पिता, दादा दादी, पड़ोसियों से उन पौधों, पक्षियों, कीटों अथवा ऐसे अन्य जंतुओं के बारे में जानें जिन्हें बचपन में प्रायः देखते हैं, लेकिन अब वे कम दिखाई देते हैं। ऐसे परिवर्तन तब होते हैं जब आवास क्या हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। पौधे और जंतुओं की आवास की क्षति पर वे अपने घर, भोजन और अन्य संसाधनों से वंचित हो जाते हैं और इसे ही हमने क्या कह दिया, जैव विविधता की हानि। ठीक है, जब पौधे और जंतुओं के आवास लगभग नष्ट हो जाएँ और नष्ट हो जाने पे क्या होता है कि अपने घर से, अपने भोजन से, अपने जल से और अन्य संसाधनों से पौधे और जंतु क्या हो जाते हैं, वंचित हो जाते हैं, उन्हें प्रॉपर नहीं मिल पाता है खाना, पानी और आवास। तो इससे क्या कहते हैं हम, जैव विविधता की हानि। ठीक है, अब देखिए भारत में बंगाल बाघ चीता और गोंडवन गोंडावन ग्रेट इंडिया बस्टर्स की संख्या मानवीय गतिविधियों द्वारा हुए उनके आवासीय क्षति के कारण क्या हो गई है, घट गई है। भारत सरकार ने हमारी जैव विविधता के संरक्षण के लिए अनेक परियोजनाओं का आरंभ किया है। बंगाल टाइगर की घटती संख्या के संरक्षण के लिए 1973 में बाघ परियोजना प्रोजेक्ट टाइगर क्या किया गया, आरंभ किया गया। चीता की संख्या को पुनः स्थापित करने के लिए 2022 में चीता पुनर्वास परियोजना चीता रीइंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट प्रारंभ की गई। इसी प्रकार गुजरात, राजस्थान और महाराष्ट्र राज्यों के गोंडावण के आवासों को संरक्षित क्षेत्र का कर दिया गया, घोषित कर दिया गया। अब देखिए परंपरागत रूप से संरक्षित वन, पवित्र उपवन, सेक्रेड ग्रुप्स, ठीक है, सेक्रेड ग्रुप्स। पवित्र उपवन वह अबाधित वन क्षेत्र है जिसका आकार बहुत छोटे से लेकर बहुत बड़े तक हो सकता है। पवित्र उपवन पूरे भारत में पाए जाते हैं और ये कई प्रकार के औषधि पौधे समेत विविध प्रकार के पौधों और जंतुओं का क्या है, घर है। इसका संरक्षण स्थानीय समुदाय द्वारा किया जाता है और यह किसी को भी किसी जीव जंतु को हानि पहुंचाने, पेड़ों को काटने या क्षेत्र को क्षति पहुंचाने की अनुमति नहीं है। इस प्रकार पवित्र उपवन सामुदायिक रूप से संरक्षित जैव संपदा है। आप अपने क्षेत्र के पवित्र उपवन के विषय में पता लगाइए। तो देखिए हम, हमने, हमें अपने ग्रह के जीवन को परिपूर्ण बनाए रखने के लिए जैव विविधता की रक्षा करने की आवश्यकता है ताकि पौधे और जंतु बन, बचे रह सकें और फलते फूलते रहें। ठीक है, तो इसमें हमने अनुकूलन देखा कि पौधे और जंतु अब जीवित रहने के लिए जो जहाँ रहते हैं और जहाँ उन्हें हर चीज़ उनके अनुकूल हो, विभिन्न परिस्थितियों में वो अपना जीवन यापन करते हैं, उनको हमने क्या कह दिया? अनुकूलन। उभयचर किसको कहा? जो जल और थल दोनों में रहते हैं उनको हमने उभयचर कह दिया। जो जल में रहते हैं उनको हमने जली कह दिया। और अलग अलग प्रकार की परिस्थितियों को हमने वहाँ की जैव विविधता कह दिया। और बीजपत्र यानी कि बीजपत्र क्या हुआ? बीजों, बीज जिससे पौधे उगते हैं उनको हमने बीजपत्र कह दिया, कॉटिलेडन्स कह दिया। द्विबीजपत्री पौधे क्या हो गए कि जो दो भागों में बटा हो उन्हें हमने द्विबीजपत्री कह दिया। झकड़ा जो हमें एक ही तने से बहुत सारी शाखाएँ जड़ें निकली रहती हैं उसे हमने झकड़ा जड़ कह दिया। आवास जहाँ जो हमें भोजन, जल और वायु जहाँ पे हमें हर चीज़ आसानी से मिल जाए उसको हमने आवास कहा। साग मतलब हरी हरे पौधे, छोटे पौधे, एक बीजपत्री पौधे जो एक ही बीज से बना हो, ठीक है, एक ही कॉटिलेडन्स जिसमें प्रेजेंट हो, वो क्या कहता है? एक बीजपत्री। और समांतर सिरा विन्यास क्या हुआ कि जिस जिसका एक मध्य सिरा हो और और एक ही मध्य सिरा से दोनों ओर शाखाएँ निकली उसे समांतर सिरा विन्यास कहा। जालिका रूपी जो एक एक सिरा विन्यास से बहुत सारी जाली के रूप में क्या निकली हो, सिराएँ निकली हो, उसको हमने जालिका रूपी सिरा विन्यास कहा। पवित्र उपवन गुफा गुफा के जैसे जो वन थे उनको हमने पवित्र उपवन कहा। झाड़ियाँ साख जो जिनके कठोर तने थे, जिनमें दोनों साइड पत्तियाँ निकलती थी, पत्तियाँ भूमि के निकट रहती हैं, उनको हमने झाड़ियाँ कह दिया। मुसला जड़ जो मेन पौधे से, मेन जड़ से अलग अलग शाखाएँ जिनकी निकल अलग अलग पार्श्व जड़ें निकलती उनको हमने मुसला जड़ कह दिया। थल में जो जंतु रहते हैं उन्हें हमने थली जंतु कह दिया। और जो पौधे बड़े होते हैं जिनका कठोर तना होता है उनको हमने क्या कह दिया? वृक्ष कह दिया। ठीक है, ठीक है। पौधों को उनकी ऊंचाई, तने के प्रकार, शाखाओं के पैटर्न के आधार पर साग, झाड़ी और वृक्ष के रूप के हमने समूह बनाए। और बीज पत्रों की संख्या के आधार पे हमने द्विबीजपत्री और एक बीजपत्री पौधों के समूह बनाए। ठीक है, तो ऐसे हमने सजीव जगत को देखा। और यहाँ पे हमारा चैप्टर टू क्या होता है, कंप्लीट।